एग्जाम के अंदर एक बहुत सामान्य क्वेश्चन पूछा जाता है, energy currency in living organism. मतलब क्या हुआ यहाँ पे कि सजीवों के अंदर आपके ऊर्जा मुद्रा होती है वो आपकी क्या होती है, या फिर ऊर्जा मुद्रा किसको कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको नीट के एग्जाम के अंदर बहुत बार ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा। और यहाँ पे यह भी पूछा जाता है कि इसका निर्माण कब होता है। तो सबसे पहली बात हम यहाँ पे ये जान लेते हैं कि जो आपके energy currency होती है ये क्या होती है। तो ये आपके सामने कुछ लाइन्स है, इन लाइन्स को यहाँ पे अच्छे से आप समझना कि जो आपके ATP होती है, adenosine triphosphate is the energy currency, मतलब ऊर्जा मुद्रा रहती है किसमें, आपके इन लिविंग organisms, जो भी आपके सजीव है उनके अंदर ऊर्जा मुद्रा के रूप में ATP कार्य करती है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, ATP. It is it is produced at the end of respiration. इसका जो निर्माण है वो श्वसन के अंत में किया जाता है। तो ध्यान रखना कि श्वसन की प्रक्रिया के अंदर आपके ATP का फॉर्मेशन होता है। And it is produce in the mitochondria. और श्वसन की जो मेन प्रक्रिया होगी आपको पता है, ऊर्जा का निर्माण कहां पर होता है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, और जिसे हम ऊर्जा का पावर हाउस कहा जाता है। तो ये ध्यान में रखना, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ATP का फॉर्मेशन होता है और इसी को क्या कहा जाता है, energy currency कहा जाता है। It is it is produced during the photosynthesis. इसका निर्माण आपके प्रकाश संश्लेषण के अंदर भी होता है, कहां पे, पत्तियों के अंदर, और पत्तियों के अंदर जो क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है उसके अंदर भी आपके ATP का फॉर्मेशन होता है इन ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। अब देखो नेक्स्ट यहाँ पे आपके सामने यहाँ पे ग्लाइकोलाइसिस चक्र है जो हम श्वसन के अंदर पढ़ते हैं। ग्लाइकोलाइसिस चक्र के अंदर ग्लूकोज जब पायरुविक अम्ल में कन्वर्ट होता है तो यहाँ पे दो ATP का निर्माण होता है। टोटल आपके श्वसन के अंदर 36 ATP का निर्माण होता है और इसी को हम क्या कहते हैं यहाँ पे energy currency के नाम से जानते हैं। इसके अलावा क्लोरोप्लास्ट के अंदर भी यहाँ पे ATP के रूप में ऊर्जा का निर्माण होता है और इसी को हम क्या करते हैं यहाँ पे energy currency के नाम से जानते हैं। तो आज।